क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए क्वेश्चन है हमारा six P square plus eleven P और माइनस का टेन। इसको Factorise करना है हमें स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से। तो सबसे पहले हम प्राइम फैक्टर्स लेते हैं। किसके लेते हैं वो? इस सिक्स के और इस टेन के, यानी कि सिक्स इंटू टेन कितना हुआ? सिक्सटी। तो आपको सिक्सटी के प्राइम फैक्टर्स लेने हैं। तो सिक्सटी के प्राइम फैक्टर्स लिए तो टू से थर्टी, टू से फिफ्टीन, थ्री से फाइव और फाइव से वन। इन फैक्टर्स को ऐसे अरेंज करना है दो नंबर्स में कि अगर मैं इन दोनों को ऐड करूं तो इलेवन आना चाहिए और इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करूं तो क्या आना चाहिए? माइनस का सिक्सटी। क्यों? देखो सिक्स तो ये पॉजिटिव है और माइनस का टेन था, ठीक है, तो माइनस का सिक्सटी आना चाहिए था। तो हमारा क्या आना चाहिए? माइनस का सिक्सटी। तो देखते हैं कैसे आएगा। टू टू ज़ा फोर और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो अगर मैं एक फिफ्टीन लूँ और एक माइनस फोर लूँ तो फिफ्टीन में से फोर माइनस किया तो इलेवन बचा, और इनको अगर मैंने मल्टीप्लाई किया तो माइनस का सिक्सटी आया। देखो इनको ऐड करके इलेवन आ रहा है, प्लस माइनस माइनस, फिफ्टीन में से फोर गए इलेवन, तो किया तो ऐड ही है ना, और इसको मल्टीप्लाई करके माइनस का सिक्सटी आ रहा है। तो हमें क्या करना है, सिक्स पी स्क्वायर तो एज इट इज लिख देना है और इलेवन पी को तोड़कर लिखना है क्या, fifteen P minus four P plus का फिफ्टीन पी माइनस का फोर पी और माइनस का टेन एज इट इज। इसके बाद कॉमन लेना है फर्स्ट टू से, इसमें से और इसमें से कॉमन लेना है, और मुझे दिखाई दे रहा है कि एक तो थ्री आ रहा है कॉमन और एक पी। तो अगर मैंने थ्री पी कॉमन ले लिया तो टू पी आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, पी की पी से मल्टीप्लाई पी स्क्वायर और प्लस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। तो two P plus five bracket में आया, तो ये जो ब्रैकेट है ना आप सेम ऐसे ही इधर पेस्ट कर दें। अब इसके बाहर एक ऐसा नंबर लिखना है, जब मैं उस नंबर की इससे मल्टीप्लाई करूं तो माइनस का फोर पी बनना चाहिए, तो ऐसा नंबर है माइनस का टू। अब देखो इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो ये बनना चाहिए और इसकी मल्टीप्लाई इससे करें तो ये बनना चाहिए। तो देखो आ रहा है माइनस टू की आप फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का टेन आएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, कॉमन लेना है ये ब्रैकेट, क्यों? क्योंकि ये सेम है। तो टू पी प्लस फाइव अगर आपने कॉमन लिया तो अगले ब्रैकेट में क्या चीज़ आएगी जो ब्रैकेट में नहीं है, यानी कि थ्री पी माइनस का टू, यही हमारा आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।